Hello Everyone, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जो वर्किंग वुमेन्स और साथ ही साथ जो बिगनर्स हैं उन दोनों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। ये आपकी रूटीन लाइफ में बहुत काम आएंगे और इन ट्रिक्स से आपको बहुत मदद मिलेगी। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। जो मेरा पहला ट्रिक है वो है हरी पत्तेदार सब्जियों के बारे में। अक्सर क्या होता है कि हम बहुत सारी हरी या पत्तेदार सब्जियां अपने घर में लाते हैं, लेकिन उनमें बहुत सारी गंदगी होती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप उसको साफ़ करें। यहाँ पे मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है और उसमें मैंने पानी लिया है और इसमें हम ये जो पत्तेदार सब्जी है इसको धोएंगे बहुत ही अच्छे से। इसमें आपको क्या करना है कि इसमें ये जो धनिया मैंने यहाँ पे लिया है इसको आपको इस पानी में डाल देना है और छोड़ देना है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि इसकी जो सारी गंदगी है वो नीचे बैठ जाएगी और ये जो सब्जी है ये अच्छे से धुल जाएगी। आप देख रहे हैं कि जो सारी गंदगी है वो नीचे बैठ गई है और इसे हम एक बार दोबारा धो लेंगे। यहाँ पे मैंने साफ़ पानी लिया है और इसे एक बार दोबारा धो लेंगे और जो हमारी सारी इसकी गंदगी है वो निकल जाएगी। और आप इसे निकाल लें एक छन्नी में और इसे छोड़ दें लगभग पाँच से दस मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि इसका जो सारा एक्स्ट्रा पानी है वो भी निकल जाएगा और आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और जो मेरा दूसरा ट्रिक है वो है पोहे के बारे में। सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी पोहा आपको लेना है वो आपको देखना है कि वो मोटा होना चाहिए। इससे क्या होगा कि जो पोहा आपका बनेगा वो बहुत ही सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी बनेगा। इसमें आपको क्या करना है कि जो भी पोहा आपको धोना है वो आपको जालीदार बर्तन में धोना है। इससे क्या होगा कि जो सारी गंदगी है वो नीचे निकल जाएगी और बिल्कुल साफ़ एंड फ्रेश पोहा आपके पास बच जाएगा। ऐसे ही आपको इसे साफ़ पानी से बहुत ही अच्छे से लगभग आधे मिनट के लिए इसको लगातार धो लेना है। इससे इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी और साफ़ पोहा आपके पास बच जाएगा। आपको इसे सेम इसी ट्रिक से धोना है। अगर आप इसे भिगो के छोड़ देंगे तो ये बहुत ही चिपचिपा बनेगा। तो अगर आप ये ट्रिक फॉलो करेंगे तो आपका जो पोहा है वो बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बनेगा और बहुत ही नरम बनेगा। और जो मेरा तीसरा ट्रिक है वो भी पोहे के बारे में ही है। इसमें आपको क्या करना है कि कई बार होता है कि हम सुबह जल्दी पोहा बना लेते हैं लेकिन उसे हमें देर में खाना होता है, तो कैसे आप उसे सॉफ्ट रख सकें, इसके लिए आपको क्या करना है कि जब भी आप दोबारा उसे गर्म करें तो आप उसमें हल्का सा पानी छिड़क दें और फिर उसे गर्म करें। इससे क्या होगा कि जो पोहा है वो नीचे से सख्त नहीं होगा, वो बिल्कुल ही सॉफ्ट रहेगा, पानी से उसमें नमी बनी रहेगी।
और आपको ऐसे लगेगा कि पोहा आपने अभी फ्रेश बनाया है। तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, तो आप एक बार ज़रूर फॉलो करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी। और जो मेरी फोर्थ ट्रिक है वो है ग्रेवी के बारे में। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपना जो काम है वो आसान कर सकते हैं। ये जो ट्रिक है ये वर्किंग वुमेंस के लिए है। इसमें आपको क्या करना है कि आपको एक कढ़ाई लेनी है और उसमें ऑयल डाल लेना है। इसमें ऑयल आपको थोड़ा ज़्यादा रखना है ताकि इसको आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकें। और इसके साथ हम इसमें डालेंगे प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही अच्छे से आपको ये सारी चीज़ें भून लेनी है और इसका ठंडे होने के बाद इसकी हम एक पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट को भी हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। इसको अच्छे से भूनने से क्या होगा कि आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसे हम लगभग 15 से 20 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर आपको इसे लंबे समय तक स्टोर करना है तो आप एक जो डब्बा है उसे आप फ्रिज में रखें और दूसरे डब्बे को आप फ्रीज़र में रख दें। इससे आप इसे लगभग एक महीने तक यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक है वर्किंग वुमेंस के लिए, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और जो मेरी पांचवी ट्रिक है वो है मटर के बारे में। इसमें भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप जो मटर है उनका कलर एज it is ही रहे और जो बिल्कुल चेंज ना हो, और कैसे आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि पहले सबसे पहले आपको मटर छील लेने हैं। यहाँ पे मैंने लगभग एक से डेढ़ किलो मटर लिए हैं और अब हम इन्हें बॉयल कर लेंगे। बॉयल करते समय आपको क्या करना है कि इसमें एक से दो चम्मच चीनी के डालने हैं। इससे क्या होगा कि इसका कलर जो है वो एज it is same रहेगा, बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा और ये लंबे समय तक जो है इसमें मिठास रहेगी, ये फीके नहीं पड़ेंगे। तो चीनी आप इसमें ज़रूर ऐड करें। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसको हल्का सा दो से तीन मिनट तक हमें इसे गरम करना है, बॉयल नहीं इसको करना है हमें, हल्का सा बस दो तीन मिनट तक इसे हमें गरम करना है। और उसके बाद हम इसे छान के साफ़ करके इसको हम स्टोर कर सकते हैं लगभग एक साल तक। जी हाँ, आप इसे लगभग एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये जो मटर है आपको इन्हें ऐसे ही पैकेट में बंद करके रख देना है ऊपर फ्रीज़र में। इसको फ्रीज़र में रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। फ्रीज़र में आप इसे लगभग एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो I hope आपको मेरी ये सारी ट्रिक्स अच्छी लगी हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.